हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Aasaan Hai With Pooja पर। इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं पाचन तंत्र से संबंधित 50 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण होंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप साइंस के सभी टॉपिक के MCQ सॉल्व करना चाहते हैं तो आपको चैनल पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी। प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। हमारा पहला क्वेश्चन है, बड़ी आंत का मुख्य कार्य क्या है? बड़ी आंत का मुख्य कार्य है जल का अवशोषण करना। जी हाँ दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, जल का अवशोषण करना। हमारा अगला क्वेश्चन है, एचसीएल का स्रावण पाचन तंत्र के किस भाग से होता है? एचसीएल का स्रावण पाचन तंत्र के अमाशय से होता है। जी हाँ दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अमाशय। अमाशय से एचसीएल अम्ल का स्रावण होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है रेनिन एंजाइम। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है रेनिन एंजाइम, जो बच्चों में जन्म से लेकर केवल तीन साल तक ही स्रावित होता है। तो यह केवल बच्चों में स्रावित होता है। तो दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है रेनिन एंजाइम। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, अमाशय में पाचन के बाद भोजन को किस नाम से जाना जाता है? अमाशय में पाचन के बाद भोजन को काइम के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा दोस्तों, काइम। हमारा अगला क्वेश्चन है, विषाक्त भोजन को अविषाक्त करने का कार्य करता है। विषाक्त भोजन को अविषाक्त करने का कार्य लीवर ग्रंथि करती है। तो इसका सही आंसर होगा लीवर या यकृत। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम केवल बच्चों में स्रावित होता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा रेनिन एंजाइम। रेनिन एंजाइम केवल बच्चों में स्रावित होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, आमाशय में वसा के पाचन की शुरुआत कौन सा एंजाइम करता है? जी हाँ बताइए दोस्तों, आमाशय में वसा के पाचन की शुरुआत कौन सा एंजाइम करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए है जठर लाइपेज। जी हाँ दोस्तों, इसका सही आंसर ऑप्शन ए है जठर लाइपेज एंजाइम। हमारा अगला क्वेश्चन है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? दोस्तों लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो टायलिन, लाइसोजाइम उपरोक्त दोनों एंजाइम्स लार में पाए जाते हैं। दोस्तों लार में एक और एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम आप जरूर याद रखिए, इंपोर्टेंट है, टायलिन, लाइसोजाइम और लाइपेज, ये तीनों एंजाइम लार में उपस्थित होते हैं। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, कड़वे की जानकारी जीभ के किस भाग से होती है? तो कड़वे की जानकारी जीभ के पश्च भाग से होती है। जीभ के अग्रभाग से मीठे की जानकारी होती है, जबकि मध्य भाग से नमकीन और खट्टे की जानकारी होती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, भ्रूणीय अवस्था में आरबीसी का निर्माण कहाँ से होता है? भ्रूणीय अवस्था में आरबीसी का निर्माण कहाँ से होता है? तो लीवर से और प्लीहा से दोनों जगह से होता है।
आरबीसी का निर्माण वयस्क में अस्थि मज्जा से होता है, तो ये वाला पॉइंट भी याद रखिए। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, लिवर कोहन की दरारें कहाँ पाई जाती हैं? लिवर कोहन की दरारें कहाँ पाई जाती हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा, ग्रहणी व इलियम, जहाँ पर लिवर कोहन की दरारें पाई जाती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम अमाशय से स्रावित नहीं होता है? निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम अमाशय से स्रावित नहीं होता है? तो दोस्तों बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है, तो इसका सही आंसर है दोस्तों अग्नाशयी लाइपेज। ये ए और बी इसका दोनों सही होगा क्योंकि अग्नाशय से ही लाइपेज एंजाइम का स्रावण होता है। दोस्तों आप देख सकते हैं अमाशय के नीचे एक छोटा सा आपको भाग दिख रहा होगा, यह अग्नाशय है, यहीं से लाइपेज एंजाइम स्रावित होता है। तो अमाशय से नहीं होता है लाइपेज, अग्नाशय से होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, लार में निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में टायलिन एंजाइम पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, सही आंसर होगा option C ptyalin enzyme. Ptyalin enzyme लार में उपस्थित होता है, जबकि पेप्सिन और ट्रिप्सिन ये अमाशय में स्रावित होते हैं। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, पित्त रस का निर्माण कहाँ से होता है? तो पित्त रस का निर्माण यकृत से होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, लार किसके पाचन में मदद करता है? तो लार स्टार्च की पाचन में मदद करता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, मनुष्य के मुख गुहा में निम्न में से किसका पाचन शुरू होता है? मनुष्य के मुख गुहा से किसका पाचन शुरू होता है दोस्तों? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा कार्बोहाइड्रेट का। कार्बोहाइड्रेट का पाचन मुख गुहा से ही शुरू हो जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के मुख गुहा में निम्न में से किसका पाचन शुरू होता है? मनुष्य के मुख गुहा से किसका पाचन शुरू होता है? तो कार्बोहाइड्रेट का पाचन शुरू होता है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, अमाशय द्वारा स्रावित बलगम की भूमिका क्या है? अमाशय द्वारा स्रावित बलगम की भूमिका अमाशय की परत की रक्षा करना। तो अमाशय की परत जो होती है उसकी रक्षा करना इस बलगम का कार्य होता है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा अंग कौन सा है? मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा हिस्सा है छोटी आंत। छोटी आंत सबसे लंबा हिस्सा है जो लगभग सात मीटर या बाईस फीट होता है और छोटी आंत का कार्य होता है पोषक तत्वों का अवशोषण, जबकि बड़ी आंत का कार्य क्या होता है? जल का अवशोषण। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, पाचन के बाद प्रोटीन किसमें बदल जाता है? तो पाचन के बाद प्रोटीन एमिनो एसिड में बदल जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, लार में उपस्थित एंजाइम एमाइलेज से किसका पाचन शुरू होता है? तो एमाइलेज से या लार से कार्बोहाइड्रेट का पाचन शुरू होता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में प्रोटीन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग से शुरू होता है? तो मानव शरीर में प्रोटीन का पाचन आमाशय से शुरू होता है। जी हाँ दोस्तों, इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा आमाशय।
हमारा अगला क्वेश्चन है, आहार नाल की लंबाई कितनी है? तो लगभग आहार नाल की लंबाई 9 से 10 मीटर होती है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा दोस्तों, 9 से 10 मीटर। हमारा अगला क्वेश्चन है, मुख गुहा किसका भाग है? तो मुख गुहा आहार नाल का भाग होता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, इंसुलिन हार्मोन्स का स्रावण कौन करता है? तो इंसुलिन हार्मोन्स का स्रावण अग्नाशय करता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, दांत के निर्माण में कौन से तत्व शामिल होते हैं? तो दांत के निर्माण में calcium phosphate, calcium carbonate, calcium chloride, ये तीनों तत्व निर्माण में सहायक होते हैं। तो इन तीनों तत्वों के आपको नाम याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा रोग यकृत अंग से संबंधित है? तो पीलिया रोग यकृत अंग से संबंधित है। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल का कार्य क्या है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का कार्य है भोजन को अम्लीयता प्रदान करना, जीवाणुओं को नष्ट करने का काम करता है या प्रोपेप्सिन को पेप्सिन में बदलता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त सभी। हमारा अगला क्वेश्चन है, अग्नाशयी रस का पीएच मान कितना होता है? तो इसका पीएच मान 8 होता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा दोस्तों। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, जल का अवशोषण कौन से भाग से होता है? तो जल का अवशोषण बड़ी आंत द्वारा होता है, जबकि छोटी आंत से पोषक तत्वों का अवशोषण होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, मुख गुहा में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं? तो मुख गुहा में 3 जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं, जिनके नाम है अब अधोहनु ग्रंथि, मसल ग्रंथि, पैरोटिड ग्रंथि। तो ये 3 ग्रंथियां मुख गुहा में उपस्थित होती हैं। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, ग्रास नली की लंबाई कितनी होती है? ग्रास नली की लंबाई लगभग कितनी होती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 25 सेंटीमीटर। हमारा अगला क्वेश्चन है, भोजन को मुख गुहा से अमाशय तक कौन सा अंग पहुंचाता है या कौन पहुंचाता है? तो सही आंसर ऑप्शन ए है ग्रास नली। ग्रास नली भोजन को मुख गुहा से अमाशय तक पहुंचाती है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग कौन सा है? तो आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग अमाशय है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा अमाशय। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, थैलेनुमा अमाशय की बनावट कैसी होती है? तो थैलेनुमा अमाशय की बनावट जे आकार की होती है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा जे आकार की बनावट। हमारा अगला क्वेश्चन है, छोटी आंत की लंबाई लगभग कितनी होती है? तो छोटी आंत की लंबाई लगभग छोटी आंत की लंबाई लगभग छः मीटर होती है, कहीं पर सात भी है, कहीं पर साढ़े सात भी है। तो दोस्तों लगभग में याद रखिए छः से साढ़े सात। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का मुख्य कारण क्या है? तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का मुख्य कारण है वसा की अधिकता। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, वसा की अधिकता। चलिए अगला क्वेश्चन है, स्टार्च को मल्टोज में तोड़ने वाला लार एंजाइम कौन सा है? स्टार्च को मल्टोज में तोड़ने वाला लार एंजाइम है एमाइलेज। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हिस्सा पाचन तंत्र का नहीं है? तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा, फेफड़े फेफड़े पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए है बैटिंग व बेस्ट ने। बैटिंग बेस्ट ने इंसुलिन की खोज की थी। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, सर्वाधिक पुनरुद्भवन की क्षमता किसमें पाई जाती है? तो सर्वाधिक पुनरुद्भवन की क्षमता यकृत में पाई जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भाग बड़ी आंत का नहीं है? तो बड़ी आंत का हिस्सा इलियम नहीं है, जबकि सीकम, रेक्टम और कोलोन ये सभी बड़े बड़ी आंत के हिस्से हैं। तो इनके नाम आप जरूर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, स्टार्च को मल्टोज में परिवर्तित करने का कार्य कौन करता है? तो स्टार्च को मल्टोज में परिवर्तित करता है टायलिन। को मल्टोज में तोड़ने वाला एंजाइम है एमाइलेज एंजाइम, लेकिन स्टार्च को मल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है टायलिन। चलिए आगे बढ़ते हैं, वसा का पायसीकरण और इमलीकरण कौन करता है? तो वसा का पायसीकरण और इमलीकरण पित्तरस करता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पित्तरस। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, सबसे बड़ी लार ग्रंथि कौन सी है? तो सबसे बड़ी लार ग्रंथि है पैरोटिड। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, आहार नाल का सबसे लंबा भाग कौन सा है? तो आहार नाल का सबसे लंबा भाग है छोटी आंत, जबकि सबसे चौड़ा भाग है अमाशय। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, लार का पीएच मान क्या होता है? तो लार का पीएच मान होता है six point eight. Option A इसका सही आंसर हो जाएगा सिक्स पॉइंट एट। हमारा अगला क्वेश्चन है, लार किसके पाचन में सहायक होती है? तो लार स्टार्च के पाचन में सहायक होती है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा स्टार्च। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, किसे पूर्ण पाचक रस की संज्ञा दी गई है? तो इसका सही आंसर है अग्नाशयी रस को। अग्नाशयी रस को पूर्ण पाचक रस की संज्ञा दी गई है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, छोटी आंत का कौन सा भाग अमाशय से जुड़ा होता है? तो छोटी आंत का ग्रहणी वाला भाग अमाशय से जुड़ा होता है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।